कहानिया अचनक हल्चल हुआ और काफी लोग डूग गे और कुछ लोग तेरते हुए नदी के किनार पर जा पूँचिया जान बचा का इधर नाव आगे बढ़ गया सब को नदी में छोड़ कर बचे हुए लोग जब नदी किनारे पर पूँचे तो राजा के पर जाके पूँचे और नाव को दरवार में पैश किया गया राजा ने पूचा नाविक से भाई तुम तो इतना अच्छा नाविक हो मैंने सुना है तुमारी बार में नाव कैसे डूप गया क्या नाव में छेट था नाविक ने बड़े प्यार से नमरता से कहा नहीं महाराज नाव विल्कुल दुरुस थी फिर राजा ने कहा इसका मतलब तुमने सवारी अधीक बिठाई होगी तब ही नाव डूप गया नाविक ने कहा नहीं महाराज सवारी नाव की च्छमता अनुसारी थे और नाजा ने कितनी बार मैंने इन से भी अधीक नाव में बिठाया था और बिठा कर पार लगाई है तो क्या आंधी दुख्वां जिसे प्रकुर्टिक आपदाई भी आई थी राजा ने कहा फिर नाविक ने कहा नहीं मौसम बड़ा सुहाना था नदी भी बिलकुल शार थे महाराज फिर राजा ने कहा तो क्या तुमने मदिरा पान पर नहीं किया था नाविक ने कहा नहीं महाराज आप मेरे साथ के लोगों से फूस्सक पर जिन लोगों ने मुझे दर्वार में लाए हैं आप इन से फूस्सक ते हो हम अच्छी तरीके से तेर के किनारे पर पहुंचें और जिवित लोटे हैं अगर मैं मदिरा पिया होता तो मैं नदी में ही डोक गया होता राजा ने फिर कहा फिर क्या चू कुई के इतनी बड़ी दोटना कैसे होगे इतनी लोग कैसे मर गे नभी ने कहा महाराज नाव बड़े धीरे धीरे बिना हल चल से नदीब चल रही थी तभी नाव में बेटे एक आदमी ने नाव के भीतर ही थुक दिया मैंने पतवार रोका और उसका बिराद किया और पूछा तुमने नाव की भीतर क्यों थुका उसने उपहास हस्ते हुए मजाग उडाते हुए कहा कि क्या मेरे नाव थुकने से नाव डूब जाएगी मैंने उसको बड़े प्यार से कहा राजा जी नाव तो नहीं डूँएगी लेकिन तुम्हारे इस नित्रुष्ट कार्य से हम शर्म से डूँग रहे हैं बताओ जो नाव अपने सिने पर बिठा कर तुम्हें नदी पार कर रहा है अपने सिने पर बिठा कर नदी पार ले जा रही है उसे तुम ठोग रहे हो राजे ने कहा फेद तो क्या हो नादिक ने कहा महराज मेरी इतनी बात पर वो इतना गुसा आ गया बोला पैसा देते हैं नदी पार करने के कोई एहसान नहीं कर रहे हो तुम हमारी उपर नहीं एहसान कर रही है नाव हमारी उपर पैसा देने का क्या मतलब राजा ने बड़े असरी के साथ कहा इसका मतलब पैसा देता है तो नाव में ठुकेगा अच्छा फिर क्या हो नादिक ने कहा महाराज वो मुझसे वहस करने लगा लड़ने लगा राजा फिर बीच में कहे अच्छा ये बताओ जो बीच में लोग बैठे थे इतने सारे लोग क्या उसकी बाद सुन रहे थे क्या उन लोगों ने विरुध नहीं किया महाराज ऐसा दही था नाव के बहुत से लोग मेरे साथ विरुध करने लगे थे उसका तब तो उसका मनवल तूटा होगा राजा ने कहा उसको अपनी गल्ती का एहसास भी हुआ होगा ऐसा नहीं था महाराज नाविग ने बड़े नमता से कहा नाव में कुछ लोग ऐसे भी थे जो उनके साथ खड़े हो गये थे कि थुकने से क्या नुक्सान हो गया पितरी खंड दो भाग हो गये थे हम बीच मजधार में ही यातरी आपस में उलज पड़े मेरे तरफ कुछ लोग कुछ लोग उनके तरफ चलती नाव में ही मारपीट मारपीट राजा ने फिर कहा क्या तुमने समझाये नहीं महराज मेंने बहुत समझाये था लेकिन वो इतने लड़ पड़े इतने लड़ पड़े नाव हिला डुला और इतने में ही पानी गुज गया मैंने कहा उनको अभी नाजुक स्थिती में है आप लड़ाई मत करो हलचल मत करो लेकिन उन्होंने मारा ने है और अपने जान गवा बैठे और हम अपने जान को बचाते हुए इनके जान बचाते हुए किनारे पर पहुंचा फिर राजा चुप हो गए राजा कहने लेगे इसमें तो तुम्हारी कोई गलती नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों एक कहानी का सार ये है अभी का समय जो चल रहा है इस नाजुक दोर में संतुलन बनाए रखना बहुत ज़रूरी है बिदेशों की परंपरा है कि कचरा नहीं फेकना इदर उदर नहीं थुकना हम भी अपने भारत देश को वो स्वर्ग जैसा सुनहरा बनाने के लिए सुन्दर स्वर्ग बनाने के लिए अपनी कारिय विवार को अपनी आचरण को अपनी आदतों को बदले बैसे भी बीमारी से बचने के लिए इन सब की उपाय हमें करना होगा समय की पुकार है सुद्रो नहीं तो सुधर ना पड़ेगा तो कहानिया में एंस सिखाती है कि हम अपने सस्कार को बदले संसार बदल जाएगा हम अपने विचार को बदले संसार बदल जाएगा हम अपने आदतों को बदले संसार बदल जाएगा हम अपने आग को बदले पुरी कायनत बदल जाएगा हम अगर अपने बुद्धी बिवेख आचरन को बदलते हैं संभेता को बदलते हैं पूरे सुष्टि ग्रम्हान बदल जाएगा यही है बदलने की फक्रिया और यह चलता रहेगा इसलिए हमेशा याद रखे मुझे बदलना है मुझे बदलना है आम शान्ति आम शान्ति आम शान्ति कहानिया मेरे प्यारे दोस्तों आपके लिए लाए हैं एक सुन्दर से कहानी आज हमारी कहानी इस प्रकार है एक बार एक नाव में बहुत सारी लोग बेटके नदी की उसवा जा रहे थे नावीक चला रहा थे बड़े अच्छे तरीके से चला जा रहा है अचनक हल्चल हुआ और काफी लोग डूग गे और कुछ लोग तेरते हुए नदी के किनार पर जा पहुँचिया जान बचा का इधिर नाव आगे बढ़ गया सब को नदी में छोड़ कर बच्चे हुए लोग जब किनारे पर पहुँचे तो राजा के परस जाके पहुँचे और नावीक को दरवार में पैश्ट किया गया राजा ने पूछा नावीक से भाई तुम तो इतना अच्छा नावीक हो मैंने सुना है तुमारे बार में नाव कैसे डूप गया क्या नाव में छेथ था नावीक ने बड़े प्यार से नमरता से कहा नहीं महाराथ नाव विलकुल दुरुस्त थी फिर राजा ने कहा इसका मतलब तुमने सवारी अधीक विठाई होगी तभी नाव डूप लिया झाल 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 झाल